नमस्कार, मार्केट टाइम टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं दिनेश कौशिक। मार्केट टाइम टीवी की टीम आज पहुंची है रोहतक जिले में। जिस जगह पे मैं खड़ा हुआ हूं ये रोहतक जिले का इंद्रगढ़ गांव है। यहां पर भी धान की अच्छी खासी रोपाई की जाती है। अगर हम हर साल की बात करें तो यहां पर सतानवे से अठानवे प्रतिशत धान की रोपाई होती है और दो से ढाई प्रतिशत में अन्य फसलें उगाई जाती हैं। यदि हम रोहतक की बात करें तो इस बार पचास हजार हेक्टेयर भूमि पर धान की रोपाई का लक्ष्य रखा गया है, लेकिन अगस्त और अक्टूबर के अंत तक 80 से नब्बे हजार हेक्टेयर भूमि पर धान की रोपाई हर साल की जाती है। यदि हम जुलाई की भी बात करें तो इस वक्त तक 15 से सोलह हजार हेक्टेयर में धान की अब तक रोपाई हुई हो पाई है, क्योंकि ये पिछले साल की अपेक्षा 50 प्रतिशत कम है। इसका कारण ये भी है कि इस बार प्रदेश में मानसून जरूर आया है, लेकिन बारिश नहीं हुई है, जिससे किसान बारिश का इंतजार कर रहे हैं और बारिश होने पर धान की रोपाई ताबड़तोड़ तरीके से लगाई जाएगी। इस बार यदि जुलाई के अंत तक बात करें तो 30 से पैंतीस हजार हेक्टेयर में धान की रोपाई हर साल अमूमन हो जाती है, लेकिन अभी तक चिंता का विषय यह है कि बारिश न होने के चलते धान की रोपाई ज़्यादातर किसानों ने नहीं की है। मार्केट टाइम टीवी के लिए रोहतक से दिनेश कौशिक।